Hello friends, technical class YouTube channel में आपको स्वागत है। हम लोग इलेक्ट्रिकल ELECTRONICS का 6000 एमसीक्यू क्वेश्चन का डिस्कशन कर रहे हैं, जिसमें हम लोग अभी फ़िलहाल ELECTRONICS का केवल डिस्कशन कर रहे हैं। वह ELECTRONICS में सेट नंबर चार तक का डिस्कशन हो गया है और सेट नंबर पाँच का डिस्कशन हम लोग आज करेंगे। ELECTRONICS में टोटल आपको एक हज़ार क्वेश्चन है, जो बहुत वी वी आई क्वेश्चन है, सभी एग्जाम में आए हुए हैं। एक और हम लोग इस बार सोच रहे हैं, कुछ लोग जो Technical class से जुड़े हैं उनके व्हाट्सएप नंबर तो मेरे पास है, लेकिन जिन लोगों ने नहीं जुड़े हैं तो आप लोग अप, अपना अपना नंबर देते हो तो पीडीएफ सब पर सेंड नहीं हो पाता। इसलिए मैं एक technical class YouTube channel trade wise group बना रहा हूँ व्हाट्सएप पर। इससे हमें आसानी होगा आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड करवाने पर। तो यह जैसे ही वीडियो आप देखें तो आप, आप अपना व्हाट्सएप नंबर, ट्रेड और कहाँ के रहने वाले हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें। एक ग्रुप बनाऊंगा, उसमें आपको जोड़ा जाएगा। हम लोग ELECTRONICS से डिस्कशन कर रहे हैं। अब पाँच सेट नंबर पाँच का डिस्कशन करते हुए आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन को पढ़िएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यूजेटी में जंक्शन होते हैं। यूजेटी है क्या? तो यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर है, यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर है। और इसमें ऑप्शन दिया हुआ है जंक्शन कितने होते हैं, तीन होते हैं, दो होते हैं, एक होते हैं, चार होते हैं। तो मैं बता दूं इसमें जंक्शन की संख्या एक होता है। इसमें जंक्शन की संख्या कितना होता है? <coughs> एक होता है, यानी कि वन का सी। लेकिन इसके बारे में और जानिए, इसका प्रयोग जो होता है रिजेक्शन ऑसिलेटर या मल्टी वाइब्रेटर में किया जाता है। रिलेक्शन ऑसिलेटर या मल्टी वाइब्रेटर में किया जाता है। इसमें जंक्शन एक बेस दो होता है। इसमें जंक्शन एक बेस दो और टर्मिनल तीन होता है। किसमें? यूजीटी में। टर्मिनल की संख्या तीन, जंक्शन एक और बेस दो होता है। क्वेश्चन नंबर उसी तरह टू की ओर आगे बढ़ते हैं। दो नंबर क्वेश्चन का रहा है <coughs> डैक का प्रयोग करते हैं। तो डैक का प्रयोग करते हैं तो डैक क्या है पहले देखिएगा, ये ट्रिगरिंग के रूप में करते हैं, ट्रिगरिंग के रूप में करते हैं, यानी कि टू का बी होगा। इसमें तीन लेयर दो टर्मिनल कंपोनेंट है। यह तीन लेयर थ्री लेयर दो कम, दो टर्मिनल कंपोनेंट है। अगर आप लोग ऐसा करिए नहीं है तो आप अपना व्हाट्सएप, मेरे नंबर व्हाट्सएप नंबर है double seven double seven two five eight double nine double one zero, इस पर भी आप अपना व्हाट्सएप से कनेक्ट होकर नाम, ट्रेड और कहाँ के रहने वाले हैं तो आपको एक ग्रुप बना दिया जाएगा, उसमें आपको सेट को प्रोवाइड करवाया जाएगा। <coughs> <coughs> दो का ट्रिगरिंग के रूप में करेंगे। यह थ्री लेयर दो टर्मिनल कंपोनेंट होता है। क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। ट्रैक होता है तो ऑप्शन दे रहा है यह एक दिशीय युक्ति है, द्विदिशीय युक्ति है, त्रिदिशीय युक्ति है। तो यह दो दिशीय यानी कि दोनों तरफ से यह काम करता है। इसका प्रयोग ऑन ऑफ स्विच के रूप में किया जाता है। किसका? ट्रैक का। यह बाई यह bi directional AC semiconductor device है। यह एक प्रकार का ऐसा डिवाइस है जो एसी सेमीकंडक्टर डिवाइस है, बाई डायरेक्शनल कंपोनेंट है। ठीक है, थ्री थ्री का ऐसे आंसर देखिएगा तो बी होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, फोर में कहा जा रहा है, फोर में कहा जा रहा है कि एस सी आर में कौन सा टर्मिनल बॉडी से जुड़ा होता है। एस सी आर में एनोड जो टर्मिनल होता है वह बॉडी से जुड़ा होता है। एस सी आर है क्या? सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर होता है, सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर होता है। फोर का <coughs> ए होगा। फाइव नंबर, एस सी आर के एनोड और कैथोड के मध्य मल्टीमीटर से प्रतिरोध नापने पर प्रतिरोध होगा। एस सी आर के एनोड और कैथोड के मध्य मल्टीमीटर से प्रतिरोध मापने पर प्रतिरोध होगा। तो ऑप्शन ए में है बहुत कम, बी में है बहुत अधिक, सी में है शून्य, डी में है अनंत। तो बहुत अधिक होगा, फाइव का, फाइव का बी होगा। सिक्स नंबर का रहा है एलईडी उस समय प्रकाश उत्सर्जित करता है जब एलईडी फॉरवर्ड बायस में काम करता है। एलईडी प्रकाश कब उत्पन्न करता है? जब एलईडी फॉरवर्ड बायस में काम करता है तब। फॉरवर्ड बायस है और रिवर्स बायस हम बताए थे। फॉरवर्ड बायस अगर एनोड पर पॉजिटिव सप्लाई या कैथोड पर निगेटिव सप्लाई दिया जाए तो यह फॉरवर्ड बायस कहलाता है। अगर एनोड पर निगेटिव सप्लाई या कैथोड पर पॉजिटिव सप्लाई दिया जाए यह रिवर्स बायस कहलाता है। यानी कि सिक्स का ए। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक एसी मोटर की गति नियंत्रित किया जा सकता है। एक एसी मोटर की गति नियंत्रित किया जाता है तो डैक और ट्रैक से किया जाता है। सेवन का डी होगा। क्वेश्चन नंबर एट अगर देखिएगा, माइक होता है, माइक होता है तो मैं बता दूं माइक जो करता है साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तन करने का काम करता है, अर्थात सी ऑप्शन पढ़िए। एट नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन पढ़िएगा तो देखिएगा यह साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तन करने का काम करता है। कौन? माइक। उसके बाद नाइन नंबर जो क्वेश्चन है, नाइन नंबर देखिएगा, निम्न में टेलीफोन माइक के रूप में प्रयोग किया जाता है। नौ नंबर क्वेश्चन, तो मैं बता दूं टेलीफोन माइक के रूप में, टेलीफोन में भी माइक होता है, वह कार्बन माइक लगा होता है। <coughs> कौन सा लगा होता है? कार्बन माइक लगा होता है।
उसके आगे बढ़ते हैं, टेन नंबर क्वेश्चन, टेन नंबर का रहा है निम्न में से किस माइक का प्रयोग साउंड रिकॉर्डिंग में किया जाता है। तो मैं बता दूं आपको साउंड रिकॉर्डिंग में जो माइक का प्रयोग किया जाता है वह आपको कैपेसिटर माइक का प्रयोग किया जाता है। साउंड रिकॉर्डिंग में कैपेसिटर माइक का, ऐसे एक का पूरा जान ही लीजिए। कार्बन माइक का टेलीफोन माइक में, जो ए ऑप्शन है वह टेलीफोन माइक में, बी जो है कैपेसिटर माइक वह साउंड रिकॉर्डिंग सिस्टम में किया जाता है, साउंड रिकॉर्डिंग सिस्टम में। डायनेमिक माइक का पब्लिक स्टेज में किया जाता है और क्रिस्टल माइक का ट्रांसमीटर माइक के रूप में किया जाता है। आंसर पूछ रहा था साउंड रिकॉर्डिंग, साउंड रिकॉर्डिंग के लिए आपको कैपेसिटर माइक का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन का रहा है निम्न में से किस माइक का प्रयोग ट्रांसमीटर में किया जाता है। तो उससे पहले भी हम लोग डिस्कशन किए थे, क्रिस्टल माइक का प्रयोग ट्रांसमीटर के रूप में किया जाता है, इलेवन का ए। उसके बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, स्पीकर डिवाइस है, स्पीकर एक प्रकार का डिवाइस है, तो आपको स्पीकर का कार्य क्या होता है सबसे पहले जानिए। तो स्पीकर ऑडियो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में परिवर्तित करता है, अर्थात ये होगा ट्वेल्व का ऑडियो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में परिवर्तित करता है, ट्वेल्व का ए होगा। थर्टी क्वेश्चन अगर देखिएगा तो निम्न में से वैसा ELECTRONICS डिवाइस जिसके द्वारा वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है क्या कहलाता है। वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है वह कहलाता है ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर का काम है वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट करना, थर्टीन का ए। फोर्टीन, फोर्टीन में क्या कह रहा है, निम्न में एम्पलीफायर द्वारा क्या चेंजिंग नहीं होता है। तो voltage level, current level, power level, frequency level, क्या चेंज नहीं होता है। तो फ्रीक्वेंसी लेवल चेंज नहीं होता है। बाकी एम्पलीफायर के द्वारा वोल्टेज लेवल भी, करंट लेवल भी, पावर लेवल भी चेंज करते हैं, यानी कि फोर्टीन का डी होगा। फिफ्टीन क्वेश्चन की ओर देखिएगा तो कह रहा है एम्पलीफायर में मेन कंपोनेंट होता है, तो एम्पलीफायर में ट्रांजिस्टर भी होता है, रजिस्टर भी होता है, कैपेसिटर भी होता है। तो मेन जो कंपोनेंट होता है वह फिफ्टीन का ये होगा ट्रांजिस्टर। सिक्सटीन नंबर अगर क्वेश्चन देखिएगा, एम्पलीफायर में सहायक कंपोनेंट के रूप में क्या होता है, तो बाइसिंग रजिस्टर होता है। एम्पलीफायर में सहायक कंपोनेंट के रूप में क्या होता है, बाइसिंग रजिस्टर होता है। सेवनटीन नंबर देखिएगा, सिंगल स्टेज एम्पलीफायर में असत्य है, ऑप्शन को पढ़िए। सिंगल स्टेज एम्पलीफायर में असत्य है, इसमें एक ट्रांजिस्टर होता है, ये तो सही है। इसका मुख्य यूज सिंपल सर्किट में किया जाता है, ये भी सही है। इसमें बाइसिंग वोल्टेज <coughs> डिवाइडेड मेथड के द्वारा होता है, इसमें बाइसिंग वोल्टेज डिवाइडेड मेथड के द्वारा होता है, ये भी सही है। बहुत क्वेश्चन बी बी आई है, ये पूछता है बाइसिंग किस मेथड से करते हैं, तो वोल्टेज डिवाइडेड मेथड से करते हैं सिंगल स्टेज में, यानी कि इसका सेवनटीन का डी होगा, इनमें से कोई नहीं। एटीन क्वेश्चन अगर देखिएगा, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जिसमें ट्रांजिस्टर, डायोड्स, कैपेसिटर, रजिस्टर इत्यादि अलग अलग लगे हो, अलग अलग लगे हो, हो, हो उसको क्या कहते हैं? तो आपको एक डिस्क्रिट सर्किट कहलाता है, यानी कि एटीन का डी होगा। <coughs> नाइनटीन, पोटेंशियल मीटर ध्वनि के पिच को घटाने या बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? पोटेंशियोमीटर ध्वनि की पिच को, पिच को घटाने या बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो टोन कंट्रोल का किया जाता है। Tone TC, tone control special type का आपको रजिस्टर है, यह किसका प्रयोग करते हैं? टोन कंट्रोल को करते हैं। नाइनटीन का ए होगा। <coughs> ट्वेंटी, ट्रायक किसकी तरह होता है? तो द्विदशीय एस सी आर के, यानी कि दोनों तरह से काम करता है, एस सी आर के सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर की तरह काम करता है। ट्वेंटी तक हो गया। उसके बाद ट्वेंटी वन देखिए, ट्वेंटी वन में कह रहा है कि रेडियो तरंग को प्रेषित करने वाला उपकरण क्या कहलाता है? ट्रांसमीटर कहलाता है। रेडियो तरंग को जो आपको प्रेरित करता है, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता है, वह ट्रांसमीटर कहलाता है। ट्वेंटी वन का बी होगा। ट्वेंटी टू, मल्टी स्टेज एम्पलीफायर में क्या असत्य है? मल्टी स्टेज एम्पलीफायर में क्या असत्य है? ऑप्शन को पढ़िए। यह आरसी कपल्ड एम्पलीफायर का प्रकार है, सही है। बी, आरसी एम्पलीफायर का यूज वोल्टेज एम्पलीफायर में करते हैं, यह भी सही है। C, transmitter sorry transformer coupled amplifier का प्रकार है, सही है। इनमें से कोई नहीं होगा। ट्वेंटी टू का डी होगा। Twenty three, RC coupled amplifier में क्या असत्य है? आरसी कपल्ड एम्पलीफायर में क्या असत्य है? ऑप्शन को पढ़िए। इसे ऑडियो एम्पलीफायर के नाम से जानते हैं, सही है। इसे वोल्टेज एम्पलीफायर के नाम से जानते हैं, ये भी सही है। इसे प्री एम्पलीफायर के नाम से जानते हैं, ये भी सही है। डी होगा, इनमें से कोई नहीं। ट्वेंटी थ्री का डी होगा। Twenty four, transformer coupled amplifier को निम्न नाम से जानते हैं। ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर कपल्ड एम्पलीफायर को निम्न नाम से जानते हैं, तो इसे पावर एम्पलीफायर के नाम से जानते हैं। ट्वेंटी फोर का डी होगा।
ट्वेंटी फाइव, पावर एम्पलीफायर का प्रयोग किया जाता है। पावर एम्पलीफायर का प्रयोग किया जाता है लो फ्रीक्वेंसी सर्किट में, डीसी सर्किट में सी होगा। ट्वेंटी फाइव का आपको सी होगा, ए और बी दोनों। ट्वेंटी सिक्स, पावर एम्पलीफायर निम्न है, class A power amplifier, class B power amplifier, class C power amplifier, D इनमें से सभी, सभी होगा। ट्वेंटी सिक्स का डी होगा। Twenty seven, class A power amplifier की दक्षता होती है, तो क्लास ए की दक्षता चालीस परसेंट से साठ परसेंट तक होती है, क्लास बी की दक्षता साठ परसेंट से अस्सी परसेंट होती है और क्लास सी की दक्षता अस्सी परसेंट से अधिक होती है। क्लास सी की दक्षता अस्सी परसेंट से <coughs> अधिक होती है। ट्वेंटी सेवन का ऐसे आंसर देखिएगा तो ये होगा। ट्वेंटी एट देखिएगा, भारत में निम्न पावर एम्पलीफायर का प्रयोग करते हैं। भारत में सबसे अधिक क्लास बी पावर एम्पलीफायर का प्रयोग करते हैं, अठहत्तर percent, seventy eight percent B का ही प्रयोग किया जाता है। Twenty nine, class C power amplifier की दक्षता कितनी होती है? क्लास सी पावर एम्पलीफायर की दक्षता अस्सी परसेंट से अधिक होती है। चालीस से साठ परसेंट क्लास ए, साठ से अस्सी परसेंट बी और अस्सी परसेंट से अधिक सी होता है। ट्वेंटी नाइन का सी। थर्टी, ट्रांजिस्टर की वॉइस वोल्टेज किस पर निर्भर करता है? तो पेंटोड पर निर्भर करता है। ट्रांजिस्टर की वॉइस वोल्टेज <coughs> किस पर निर्भर करता है? तो पेंटोड पर निर्भर करता है। यह हम लोग का ELECTRONICS का सेट नंबर फाइव है, इसका डिस्कशन हो चुका है। ये सेट नंबर फाइव का डिस्कशन है। अगर यह सेट, सेट आपको पीडीएफ के रूप में चाहिए तो आप अपना व्हाट्सएप नंबर, नाम, ट्रेड, कहाँ के रहने वाले हैं, कमेंट बॉक्स पर भी टाइप करें, या हमारा नंबर है double seven two five eight double nine double one zero, इस पर आप व्हाट्सएप से कनेक्ट होके और एक ग्रुप मैं बनाऊंगा, उसमें आपको ELECTRONICS का अलग ग्रुप बनाऊंगा, इलेक्ट्रिसि-, इलेक्ट्रिकल ELECTRONICS का एक ग्रुप बना दूंगा, फिटर का अलग बनाऊंगा, उसमें आपको यह सेट डिस्कशन भी करवाया जाएगा और यह सेट पीडीएफ के रूप में उसी ग्रुप में डाल दिया जाएगा। चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन घंटी को भी प्रेस करिए। Okay, bye bye.